Bismillahirrahmanirrahim. Today's topic is D L P, Data Loss Prevention. In this video, we will learn how we can do data loss prevention. Let's start with this. Data loss prevention. What is data loss prevention? क्या है जी? It's a set of tools or process used to ensure जो sensitive data है वो loss ना हो, ठीक है, misuse ना हो और कोई unauthorized person जो है उसको access ना कर सके, ठीक है। जो मेन गोल होता है इसका वो यही होता है कि आपकी जो भी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी है, फाइनेंशियल Data है, एम्प्लॉय का रिकॉर्ड है, कस्टमर डिटेल है, ठीक है, वो आइदर एक्सीडेंटली और intentionally outside the corporate network sent ना हो, ठीक है। तो मेन गोल यही है कि इस डाटे को, सेंसिटिव डाटे को हम लोगों ने प्रिवेंट करना है विद इन ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। अच्छा, क्यों करना है, क्यों करते हैं हम लोग? जो आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन प्रोटेक्शन कंप्लायंस है, ठीक है, if your organisation, अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन स्टोर कर रही है या कलेक्ट कर रही है personal P I I, personal identify information और प्रोटेक्शन हेल्थ इंफॉर्मेशन और payment card information, if so you are more than likely subject to compliance. आपको कंप्लायंस करना पड़ेगा रेगुलेशंस जितने भी है, सच एज हिपा का लॉ है, ठीक है। फिर हम लोग जी डी पी आर पढ़ चुके हैं जिसमें personal data of European residents है, ठीक है, that require you to protect your customer sensitive data. ये रिक्वायर करता है आपकी ऑर्गेनाइजेशन को कि ये सेंसिटिव Data आपने प्रोटेक्ट करना ही करना है, ठीक है। इसके लिए हम लोग क्या करते हैं, Data Loss Prevention यूज़ करते हैं, ठीक है। तो Data Loss Prevention की जो अप्रोच है जो यूज़ करते हैं, ठीक है, उसके फोर पार्ट्स हैं। पहला पार्ट यही है कि Data इन्वेंट्री, इसमें क्या होता है जी कि हम आइडेंटिफाई करते हैं Data, कौन सा Data हम लोगों ने सेंसिटिव है उसको सिक्योर करना है, ठीक है। फिर क्लासीफाई किया जाता है Data. क्लासीफाई में बिल्कुल Data को क्लासीफाई करते हैं कि हाईली सेंसिटिव है, सेंसिटिव है और इंटरनल यूज़ होना है, ठीक है, उसको क्लासीफाई कर लिया जाता है। फिर Data Flows आ जाती हैं, जिसमें क्या होता है जी, plot the data flow over the life cycle, यानी कि हम ये देखते हैं जो इंफॉर्मेशन लाइफ साइकिल होता है वहाँ पे कहाँ पे Data ये रिजाइड करता है, जैसे कि Data एट रेस्ट है, फिर Data एट मोशन है, फिर Data एट यूज़ है, ठीक है। वो तीनों कहाँ कहाँ पे Data यूज़ हो रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है जी वो है Data Protection Strategy. उसमें क्या होता है जी, perform risk assessment. D L P जो होता है आपका रिस्क मैनेजमेंट का पार्ट होता है। इसमें हम सबसे पहले रिस्क असेसमेंट करते हैं और फिर उसके बाद डिटरमाइन करते हैं D L P solution, जो भी सोल्यूशन है वो डिटरमाइन किया जाता है, ठीक है। जब वो आप डिटरमाइन कर लेते हैं फिर उसकी अप्रूवल लेते हैं मैनेजमेंट से, जब अप्रूवल हो जाती है फिर उसके बाद आप क्या करते हैं, इम्प्लीमेंटेशन, Testing और ट्यूनिंग की तरफ जाते हैं, ठीक है। उसमें क्या होता है जी, टेस्टिंग ऑफ डिफरेंट सिनेरियो और डिफरेंट सिनेरियो को टेस्ट किया जाता है, ठीक है, और फिर एनालाइज किया जाता है और इन the end उसको ट्यून किया जाता है, ठीक है ना।
ताकि उसको मेच्योर किया जा सके जो भी सोल्यूशन हम लोग इसके ऊपर इम्प्लीमेंट करने जा रहे हैं D L P का, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं D L P की टाइप्स कौन सी है। फर्स्ट वन है network D L P, applies to data in motion. जो भी data over the network move हो रहा होता है उसको Data इन मोशन कहते हैं, उसके ऊपर होता है, ठीक है, उसको Network D L P कहते हैं। अच्छा, network D L P protect the information you send over your network और the internet depending on how it is designed. The, this protect the user when he she send sensitive information like credit card number, S S N और personal information जब भी सेंड करते हैं। होता क्या है कि इसके अंदर ये ऑलवेज एज के ऊपर लगती है जो भी आपका नेटवर्क होता है, ठीक है, और उसके ऊपर रूल्स डिफाइन होते हैं, ठीक है। जो भी ये डिटेक्ट करता है, कोई भी क्रेडिट कार्ड की इन्फॉर्मेशन सेंड कर रहा है, सोशल Security या पर्सनल जो भी सेंसिटिव Data है उसके ऊपर रूल डिफाइन कर दिए जाते हैं। वो Data जब भी, भी जाने लगता है वो उनको प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। ये Network D L P की जो अप्लायंस है वो ये काम करती है, ठीक है। इसके ड्रॉबैक क्या है, it will not protect data on devices that are not in the organization. बिल्कुल अगर ऑर्गेनाइजेशन नेटवर्क के ऊपर नहीं है तो वो उनको तो बिल्कुल नहीं करेगा, ये प्रोटेक्ट करेगी, ठीक है। फिर क्या, does not have capability to decrypt encrypt tunnel. बिल्कुल अगर तो आप इंक्रिप्शन और इंक्रिप्शन यूज़ कर रहे हैं, ठीक है ना, वी पी एन टनल्स यूज़ हो रही हैं, तो वो भी ये नहीं देख सकेगा कि उसके अंदर अगर पर्सनल Data जा रहा है, ठीक, उसको प्रोटेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद high cost organization to deploy only at network choke point instead of throughout the network. बिल्कुल को एंड पॉइंट पे लगाना पड़ता है, इसलिए ये भी कमेंट हाईली कॉस्ट होता है, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड आ जाती है end point D L P, applies on data in use, यानी कि जो Data यूज हो रहा है, और Data इन रेस्ट जो कि Data आपका स्टोर है, हार्ड ड्राइव पे है, जहाँ पे भी स्टोर है, ठीक है। Protect the data on the user laptop, यानी लैपटॉप्स के ऊपर जो Data है उनको प्रोटेक्ट करता है। बेसिकली इसके ऊपर क्या होता है, सर्वर क्लाइंट का कॉन्सेप्ट है इसमें। क्लाइंट्स जो होते हैं एजेंट्स कहलाते हैं, ठीक है, जो एंड सिस्टम के ऊपर इंस्टॉल कर दिए जाते हैं, ठीक है। अच्छा, ये क्या है जी, allow more degree of protection than, ये उससे ज़्यादा प्रोटेक्शन देता है end point as compare to network D L P से, ठीक है। इसके ड्रॉबैक्स क्या है, ये बेसिकली कम्प्लेक्स होता है और एजेंट मैनेजमेंट आपको पूरी की पूरी करनी पड़ती है इसके ऊपर। थर्ड वन जी आ जाता है hybrid D L P, deploy both E D L P यानी कि Endpoint D L P और Network D L P. अच्छा, कॉस्टली और मोस्ट कम्प्लेक्स अप्रोच है, कॉस्टली और मोस्ट कम्प्लेक्स बिल्कुल अप्रोच होती है, ठीक है। ऑफर the best, बिल्कुल ये ऑफर बेस्ट कवरेज अप्रोच और प्रोटेक्शन देती है, because इसमें दोनों तरह नेटवर्क को भी प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं और एंड सिस्टम को भी प्रोटेक्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। Thank you, I hope you learn data loss prevention. If you like this video kindly share with your friends and subscribe this channel.